खबर लुध्याना से है जहां ट्रक की टकर से कंटेनर पलड़ गया हाईवे में ट्रक की टकर से कंटेनर पलड़ गया एक्सिडन के बाद हाईवे में जाम भी लगया जाम में घंटो रहागीर फसे रहे तो ये बड़ी खबर इस वक्त आपको दिखा रहे है क्या स्थिती बनी हुए जानकारे सामी नहीं आई है लेकिन बहुती जादा लंबा जाम या पर लग गया था जिसके वरे से लोगों को दिक्कते हुई है साथ की बड़ी बात में अगली जो खबर है वो लुधियाना से है ट्रक की टककर से कंटेनर पल दिया है हाइवे में ट्रक की टककर से कंटेनर पलता है एक्सिडन के बाद हाइवे पर लंबा जाम लग गया और लंबे जाम की वज़ा से राहगीर घंटों से अभी भी फसे रहे एक्सिडन के बाद हाइवे पर लंबा जाम लग गया तस्वीरें आप देख रहे हैं और इस जाम में घंटों फसे रहे रहा दिये अभी तो धिरी-दिरी रूट क्लियर किया जा रहा है चूकि वहाँ पर ट्रैफिक पुलिस आ गई है लेकिन देखिए इस तिरी जरा देखिए अगर देखते जाएंगे हमारे हमारी कैमरा टीम जब यहां से गुजरी तो जरा देखिए यहां पर कई किलो मिटर तक हमें चलना पड़ा लेकिन यह जाम खतम होने का नामी नहीं ले रहा था यह तो घनीमत रही कि ट्रैफिक पुलिस अभी वहां पर आ गई तो धीरे धीरे जाम खुलना शुरू हो गया है